नमस्कार, राधे राधे। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मज़े में होंगे। मित्रों, आज हम लोग बात करने वाले हैं कि आपकी कोई मनोकामना है जो किसी भी कारण से पूरी नहीं हो रही है, तो उसको पूरा करने का एक सामान्य टोटका है। अगर उस टोटके को आप आजमाते हैं तो आपकी मनोकामना पूर्ण होगी और आप जो भी अपने जीवन में करना चाहेंगे वो बड़े ही आसानी से आप कर पाएंगे। तो आइए उस मनोकामना को पूरा करने का जो तरीका है उसके बारे में जानते हैं। दोस्तों, शिव मंदिर में, महादेव के मंदिर में जहाँ नंदी भगवान होते हैं, नंदी जी होते हैं, वहाँ आपने देखा होगा लोगों को कि लोग नंदी जी के कान में जाकर कुछ बोलते हैं। तो ऐसा करने के पीछे क्या कारण है, लोग ऐसा क्यों करते हैं? इसके पीछे कारण क्या है कि महादेव हमेशा अपने जीवन में वो हमेशा हर पल हर क्षण तपस्या में लीन होते हैं। कभी भी अपने जीवन में वो सामान्य रूप से बैठे नहीं रहते हैं, ऐसा शास्त्रों में कहा गया है। शास्त्र में कहा गया है कि महादेव हमेशा तपस्या में लीन होते हैं, वो कभी भी फ्री नहीं बैठे होते हैं। तो महादेव के तपस्या में कोई विघ्न बाधा नहीं हो, इसलिए हमेशा उनके पास में नंदी जी बैठे होते हैं। और जब भी महादेव अपना तपस्या पूरा करके उठते हैं तो नंदी जी उन सारी बातों को जो भक्तों के द्वारा उनके कान में कहा जाता है वो महादेव तक पहुंचा देते हैं और ऐसा करने से मनोकामना पूर्ण हो जाती है। लेकिन कभी भी आपको नंदी जी के कान में कोई भी निगेटिव बातें, जो नकारात्मक बातें होती है, किसी इंसान की शिकायत, किसी का कुछ बिगाड़ना, इस प्रकार की जो बातें होती है वो नंदी जी के कान में आपको नहीं बोलनी चाहिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो इसका दुष्प्रभाव आप पर बहुत ज़्यादा पड़ सकता है। दोस्तों, आपकी जो मनोकामना हो जो किसी भी कारण से पूरी नहीं हो रही हो, तो अपने मनोकामना को आपको नंदी जी के कान में एकदम चुपचाप धीरे से कह देना है, ताकि उन बातों को आपके और नंदी जी के अलावा कोई और व्यक्ति महसूस नहीं कर सके। उन बातों को आप दोनों के अलावा कोई तीसरा व्यक्ति नहीं सुने। अगर आप ऐसा करते हैं इस तरीके से, अगर नंदी जी के कान में अपनी मनोकामनाओं को आप कहते हैं तो इसकी संभावना बहुत ज़्यादा है कि आपकी जो मनोकामना है वो महादेव बहुत जल्द पूरा कर देंगे। क्योंकि नंदी जी के कान में अगर आप कोई बात कहते हैं तो वह बातें हंड्रेड परसेंट महादेव तक पहुंचती है और महादेव आपकी बातों को सुनते हैं और आपकी जो मनोकामना होती है उसको पूरा करते हैं। लेकिन नंदी जी के कान में इन बातों को कहने का भी कुछ और कारण है। मित्रों, नंदी जी के कान में अगर अपनी मनोकामनाओं को आप रखते हैं, अगर महादेव तक अपनी बातों को आप पहुंचाने का प्रयास करते हैं, तो नंदी जी के सामने में कभी भी आपको खाली हाथ नहीं जाना चाहिए। नंदी जी से अपने मन की बातों कहने के बाद आपको कोई प्रसाद, फल या कुछ भी आपको उनको चढ़ा देना चाहिए।
अगर आप इस तरीके से अपनी मनोकामनाओं को नंदी जी के कान में कहते हैं तो आपकी जो मनोकामना होगी वो बहुत जल्द पूरी हो जाएगी। दोस्तों, अगर आपके मन में कोई सवाल हो, कोई प्रश्न हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, आपकी सहायता अवश्य की जाएगी। वैसे मैं उम्मीद करता हूं अब तक आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा, चैनल को आपने सब्सक्राइब कर दिया होगा और वीडियो को हर जगह शेयर कर देना है। तो हमारी आपकी मुलाकात एक नए वीडियो में होगी, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय बिहार, जय मिथिला।